नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो शुरुआत करने से पहले आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाते हैं। पहले इस क्लिप को आप देखिए।
अब चलते हैं चित्रा के पास। चित्रा, अब आप हमें बताइए कि hemant soren बाहर आए या नहीं आए और अब आज की रात उनकी कहां बीतेगी? उन्हें तो बहुत शानदार लाइफस्टाइल की आदत है, वो प्राइवेट प्लेन्स में चलते हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में चलते हैं। आज उनके लिए एक तरीके से वैसा ही होगा जैसे वो 20, 30, 40 साल पहले वापस अपने किसी आदिवासी के तौर पर किसी जंगल में चले जाएं। आज की रात काफी मुश्किल होने वाली है।
तो आपने इस क्लिप को देखा? इस क्लिप को पहले देखने की ज़रूरत इसलिए पड़ी ताकि आपको कुछ हद तक मामला समझ में आ जाए। इस क्लिप को देखकर आपको क्या कुछ समझ में आया, आप हमें कमेंट में अभी ही बता दीजिए। यह वीडियो जो आपने देखा, इसमें आपने देखा होगा कि एक एंकर जिसे आप भली भांति जानते होंगे, जिनका नाम sudhir choudhary है, हिंदी पत्रकारिता का एक बहुत बड़ा जाना पहचाना नाम है। अपने 28 साल के करियर में सुधीर ने देश और विदेश में कई बड़ी खबरों को कवर किया है, जिन्हें पत्रकारिता के क्षेत्र में श्रेष्ठता के लिए रामनाथ गोयनका पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। वह दुनिया के नंबर 1 न्यूज चैनल Aaj Tak के एंकर हैं। तो आपने जाना sudhir choudhary कौन है। तो अब बताते हैं पूरा मामला क्या है। पत्रकार sudhir choudhary पर पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren का अपमान करने का आरोप लगाया गया है। यह घटना उस वक्त की है जब 31 जनवरी को hemant soren ने झारखंड के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया था और इसके तुरंत बाद ईडी ने उन्हें भूमि घोटाला मामले में गिरफ्तार कर लिया। उसी वक्त sudhir choudhary टीवी चैनल Aaj Tak के prime time show black and white show में hemant soren के बारे में जाति आधारित टिप्पणी की थी। इसी टिप्पणी पर झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren पर जाति आधारित टिप्पणी करने का आरोप लगा है। इस संबंध में दर्ज मामले के मुताबिक sudhir choudhary की टिप्पणी से न सिर्फ hemant soren बल्कि पूरे आदिवासी समुदाय का अपमान हुआ है। शिकायतकर्ता का दावा है कि sudhir choudhary ने अपनी शो में कहा था कि hemant soren को 40 साल पीछे चले जाना चाहिए और जंगल में आदिवासी बनकर रहना चाहिए। शिकायतकर्ता ने यह भी कहा था, इससे यह स्पष्ट होता है कि sudhir choudhary जाति द्वेष से ग्रसित व्यक्ति है। शिकायत के मुताबिक sudhir choudhary नक्सलवाद से पीड़ित व्यक्ति हैं, जिनके लिए जनजाति का मतलब पिछड़ापन और जंगलीपन है। पर शिकायत में आगे यह भी कहा गया है कि आदिवासी समाज जंगली नहीं है। देश की पहली महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी आदिवासी समुदाय से आती है। ऐसे में sudhir choudhary आदिवासियों को नक्सलवाद और श्रेष्ठता की भावना से प्रेरित जंगली बताते हैं। मामला दर्ज कराने के साथ ही मांग की गई कि sudhir choudhary के खिलाफ एससी एसटी अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत कानूनी कार्रवाई की जाए और उनकी गिरफ्तारी भी की जाए। दर्ज करने वालों में आदिवासी सेवा महानगर अध्यक्ष अजीत लकड़ा, अमरनाथ लकड़ा, आकाश तिर्की, पंकज भगत, नितिन तिर्की, मुन्ना तिर्की, आकाश बारा, अनूप लकड़ा, निशांत खलगो, और भी ऐसे बहुत से नाम हैं। आपको यह भी बताते हैं कि sudhir choudhary के ऊपर जो सवाल उठ रहे हैं इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है। 31 जनवरी को hemant soren ने झारखंड के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। इसके तुरंत बाद ईडी ने उन्हें भूमि घोटाला मामले में गिरफ्तार कर लिया। उसी रात आज तक के एंकर sudhir choudhary ने एक सवाल पूछा कि क्या सोरेन को एससी एसटी समुदाय से उसे आरक्षण दिया जाना चाहिए या एससी एसटी अधिनियम का लाभ दिया जाना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि जेल में सोरेन की रात सालों पहले जंगल में रहने वाले आदिवासियों की तरह जैसी होगी। सुधीर शो में कहते हैं, अब आज की रात उनकी कहाँ बीतेगी, उन्हें तो बहुत शानदार लाइफ स्टाइल की आदत है। वह प्राइवेट प्लेन में चलते हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में चलते हैं। आज उनके लिए एक तरीके से वैसा ही होगा जैसे 20, 30, 40 साल पहले किसी आदिवासी के तौर पर अपने जंगल में रहते थे। आज की रात काफ़ी मुश्किल होने वाली है।
आज उनके लिए एक तरीके से वैसा ही होगा जैसे वो 20, 30, 40 साल पहले वापस अपने किसी आदिवासी के तौर पर किसी जंगल में चले जाएं। आज की रात काफी मुश्किल होने वाली है।
साफ तौर पर सुधीर ने यह कहना चाहा कि आदिवासी समुदाय गरीब है और जंगलों तक ही सीमित है। सुधीर ने शो के दौरान यह भी सुझाव दिया कि समुदाय में जो लोग आर्थिक रूप से बेहतर उन्हें आरक्षण नहीं दिया जाना चाहिए। सुधीर ने हिंदी में कहा, आप सोचिए, क्या इस परिवार को यह कहने का अधिकार है कि एक गरीब है? क्या इस परिवार को यह कहने का अधिकार है कि उन्हें आरक्षण मिलना चाहिए? क्या यह जो सोरेन परिवार है उसे आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए? क्या इसे आदिवासियों का लाभ मिलना चाहिए? क्या एससी एसटी एक्ट के तहत इसकी शक्ति और बढ़ाना चाहिए? क्योंकि यह देश के बड़े-बड़े अमीर खानदानों से भी ज़्यादा पैसे वाले हैं। यह आदिवासी नहीं बल्कि बड़े बंगलों के निवासी हैं और यह भलाई करने की नहीं बल्कि मलाई खाने की राजनीति करते हैं। यह पूरा देश ने आज देख लिया है। sudhir choudhary ने अपने शो में जिन जिन बातों का उल्लेख किया है वह सभी बातें सही है, मगर उन्होंने एक जो बात कह दी, 20, 30, 40 साल पहले किसी आदिवासी के तौर पर अपने जंगलों में चला जाए, इससे आदिवासियों के मन में ठेस पहुंचा। क्योंकि आप जानते होंगे झारखंड चारों ओर जंगलों से घिरा हुआ है, झाड़ियों से घिरा हुआ है, जिसके कारण उसका नाम भी झारखंड पड़ा है। और यहाँ के जो मूल निवासी हैं वह भी आदिवासी हैं। तो आप यह बिल्कुल नहीं कह सकते कि आदिवासियों के तौर पर आप जंगलों में चले जाएं। इससे उनकी यह मानसिकता दिखती है कि वह आदिवासियों को जंगली के रूप में देखते हैं। आप जिस प्लेटफॉर्म से बोल रहे हैं उसे लाखों भारतीय देख रहे हैं। आप देश के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल से बोल रहे हैं, तो लोगों के अंदर आदिवासियों के प्रति क्या मानसिकता उत्पन्न होगी यह sudhir choudhary को सोचना चाहिए था। उन्होंने इस अभद्र टिप्पणी पर अपना एक सुझाव भी दिया है, तो वह भी हम आपको बताते हैं कि वह सुझाव क्या है। आदिवासियों के अपमान के बेबुनियाद आरोपों को लेकर मुझे सोशल मीडिया पर नफरत से भरी संदेश मिल रहे हैं।
इससे मुझे बहुत दुख और पीड़ा हुई है। hemant soren की आलोचना करना आदिवासियों की आलोचना या अपमान नहीं माना जा सकता है। तो मेरा तो इस बात पर केंद्रित था कि कैसे अमीर नेताओं द्वारा आदिवासी वोटों का दुरुपयोग किया जा रहा है। एक छोटी वीडियो क्लिप लगाकर शेयर की जा रही है जो ना तो मेरा पूरा संदेश देती है और ना ही संदर्भ। इस वीडियो से भ्रामक फैलाने की कोशिश की जा रही है। मैंने आदिवासियों के लिए किसी भी तरह का अपमानजनक शब्द का प्रयोग नहीं किया है, ना ही पहले और ना ही बाद में। मैं हमेशा आदिवासियों का समर्थन और सम्मान किया है और उन्होंने भी हमेशा मेरे और मेरी टीवी कार्यक्रमों के प्रति बहुत प्यार दिखाया है। मैं उनका अपमान करने की कल्पना भी नहीं कर सकता हूं। मैं सोशल मीडिया पर सक्रिय हर व्यक्ति के प्रति जवाबदेह नहीं हूं, लेकिन मुझे लगता है कि अपने आदिवासी भाइयों और बहनों को अपनी बात समझाना मेरा कर्तव्य है। अगर मैंने अनजाने में अपने आदिवासी भाई बहनों को, भावनाओं को ठेस पहुंचाया है तो मैं उनसे बिना शर्त माफ़ी मांगता हूं। तो अब आप पूरी तरह से समझ गए होंगे कि क्या थी पूरी कहानी और इसके लिए sudhir choudhary ने भी माफ़ी मांगी। तो आप हमें कमेंट में यह जरूर बताएं कि sudhir choudhary के द्वारा मांगी गई माफ़ी और आदिवासियों के द्वारा लगाया गया आरोप में कौन सही है और कौन गलत। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के और भी वीडियो में। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें। अगर और इसी तरह के वीडियो आप पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें और अगर यह वीडियो आपको यूज़फुल लगे तो अपने दोस्तों के पास Share जरूर करें। मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे थे the Panchayat News। तब तक के लिए धन्यवाद।
Sponsored by Gemini Circus.